डरो मत, डरो मत, डरो मत। मैम डर क्यों रही हो? आप चिल्ला क्यों रही हो? मैं आपको मना कर रहा हूँ, आप चिल्ला रही हो। आप डरो मत ना मैम, शोर नहीं करना है बिल्कुल भी।
वीडियो देखकर थर्रा तो पर्याप्त गए होंगे। सोचिए, पर्यटन का आनंद उठाने जंगल में फिर रहे हैं, चाह रहे हैं कि एक बार बाघ दिख जाए, मजा आ जाए, लेकिन बाघ का मूड खराब निकले और आपको दिन खराब होने का डर सता जाए। दिन भी छोड़िए, जैसा इस बाघ का डर दिख रहा है, मतलब गुस्सा दिख रहा है, ये दिन नहीं जीवन खराब करने वाला मामला लग रहा है। मामला कॉर्बेट नेशनल पार्क से सटे हुए रामनगर फॉरेस्ट डिवीजन का है, जहां एक बाघ जंगल से निकलकर सड़क पर आ गया और अचानक कई गाड़ियों पर हमलावर हो गया। इस घटना के बाद वन विभाग ने एक टीम भेजी, सड़क पर गश्त के लिए लगाई ताकि बाघ जो है वो बाहर आकर लोगों पर हमला ना कर दे। वीडियो में दिख रहा है कि बाघ पर्यटकों की गाड़ी गाड़ी पे एकदम खौहा रहा है। फिलहाल इस सड़क पर लोगों का आना जाना बंद करा दिया गया है, लेकिन भय का माहौल इमेजिन कीजिए और गाड़ी के अंदर जो बातें हो रही थी वो हालात बताने के लिए काफ़ी हैं कि मतलब मंजर कैसा ही रहा होगा जब बाघ सामने था। हाय, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं The Lallantop. एक बार फिर शुरू है हमारा प्रोग्राम जिसका नाम है Social List. सबसे पहले करते हैं बात आज के शो में क्या है खास। प्रियंका गांधी वाड्रा के बनाए डोसे में भी दोष निकालने लगे लोग। इकलौता पेड़ था, उसी ने काम बिगाड़ दिया। पार्किंग का ऐसा जुगाड़ जो दूसरे की गाड़ी कभी खड़ी ना होने दे। और पिक ऑफ the day में करेंगे बात क्रेता का क्रेटा वालों से बदला। वायरल होने के क्रम में कभी कभी नेताओं का भी नंबर आता है। इसके लिए उन्हें वो काम करने पड़ते हैं जिसकी नेताओं से उम्मीद नहीं होती या आमतौर पर वो नहीं करते। जैसे आज खूब चला प्रियंका गांधी का वीडियो। कर्नाटक के दौरे पर जब प्रियंका गांधी वाड्रा मैसूर के प्रसिद्ध Mysuru restaurant में पहुंची थी तो खुद डोसा बनाते नजर आई थी। उसी मौके का वीडियो चला। इसके बाद उन्होंने रेस्टोरेंट के मालिक और उनके परिवार के साथ सेल्फी वगैरह ली थी, बातचीत भी की थी, उसकी सबकी खबरें भी आई। अब बात तो इतनी छोटी सी थी कि आप भी कहोगे क्या आशीष क्या ये सब दिखा रहे हो, कुछ बढ़िया दिखाओ, लेकिन ना, नेताओं की ऐसी छोटी छोटी चीज़ों पर नजर रहती है I T cell वालों की और विरोधियों की। पहले एक I T cell क्या करता है कि हमारे नेताजी ने अच्छा काम किया, ऐसा चलाता है, और फिर दूसरा I T cell आता है और बताता है कि तुम्हारे नेताजी ने जो वो काम अच्छा किया था लेकिन उसमें ये गड़बड़ हो गया। आपको पता ही है, क्यों बता रहा हूं मैं आपको, सबको सब पता है। तो सोशल मीडिया पर लोगों ने ये दावे किए कि प्रियंका गांधी ने जो डोसा बनाया है वो जला दिया है। अब कांग्रेसियों को जबरन उसकी तारीफ करनी पड़ रही है, ऐसा कहा लोगों ने। कुछ भी हो रहा है आजकल की राजनीति में। वैसे भी नेताओं का मूल्यांकन इस बात पर थोड़े होगा कि वो डोसा कैसे बनाते हैं, देखा तो ये जाएगा कि वो सरकार कैसे बनाते हैं। एक सेकेंड, इसको उल्टा भी तो कह सकते हैं कि नेताओं का मूल्यांकन इस बात पर थोड़े होगा कि वो डोसा कैसे पलटाते हैं, देखा तो ये जाएगा कि वो सरकार कैसे पलटाते हैं। लोगों ने लिखा प्रियंका गांधी ने जला दिया डोसा, मीनवाइल डोसा लवर्स हमें मार दो। एक यूजर ने लिखा कि पी आर डिजास्टर, डोसा जल गया, कांग्रेसी जला डोसा प्रसाद समझकर खाएंगे, पॉलिटिक्स है change to service of people, Congress is still thinking people are fool. लड़की हूं लड़ सकती हूं का मजाक उड़ाते हुए लोगों ने पैरोडी लिखी कि लड़की हूं डोसा जला सकती हूं, new slogan by Priyanka Gandhi. आप इमेजिन नहीं कर सकते उस लेवल तक लोगों ने वीडियो का छिद्रान्वेषण किया। कहा गया कि कोई, फिर एक खराब शब्द लिखा, आ, फिर उस खराब शब्द के बाद लिखा इनएक्सपीरियंस्ड कुक ही पहले नीचे की तरफ डोसा जमाएगा फिर ऊपर की तरफ, कॉमन सेंस की कमी, प्लेटफॉर्म से इतनी दूर रहकर कौन काम करता है, इतना छोटा उत्तपम होता है हमारे यहाँ, डोसा नहीं, डोसे के बैटर से बेटर दादी की नाक वाला जुमला था। जितना ध्यान वीडियो और डोसे को बनाने के तरीके में दिया गया है, अगर उतना सरकारें कैसे चल रही हैं इस पे हर कोई देने लग जाए तो देश का क्या ही हो जाए। समर्थन में लोगों ने लिखा कि प्रियंका दीदी की एक खास बात है, वो बेहद सहज और सरल है, उनके व्यवहार में दिखावा जैसी कोई चीज शामिल नहीं। कर्नाटक में डोसा बनाते हुए उनका वीडियो देखिए और सोचिए बी जे पी के नेताओं में कभी ऐसी सहजता क्यों नहीं दिखती है। और कोई लिखता मिला कि दीदी प्रियंका गांधी वाड्रा जी ने इस रेस्टोरेंट में बनाया डोसा और बच्चों के साथ खाया। डोसा राजनीति हो या रसोई, प्रियंका जी हर क्षेत्र में संपूर्ण है, एक महिला मां भी है, अन्नपूर्णा है। जीवन में कब कहां क्या गड़बड़ा जाए कह नहीं सकते। कुर्सी पर बैठे मुख्यमंत्री के विधायक अंतरात्मा की आवाज सुन लेते हैं, मजे से फैसले लेते नेता की मार्कशीट मांगी जाने लगती है, हिट होते स्टार से एक्टिंग की मांग की जाने लगती है, Instagram पर ऐड करके खुश क्रिकेटर के आगे खराब फॉर्म आ जाती है। ऐसा ही कुछ होता दिखा रेडिट पर। Smart underscore profile underscore three seven seven five नाम के अकाउंट से आया एक वीडियो का कैप्शन था, क्षितिज पर एक ही तो दरख्त है, क्या ही गलत होगा। और फिर गलत होते दिखा। क्या गलत हुआ वीडियो में देखिए। जितने भावुक इंदौर वाले पोहे के प्रति हैं, उस पोहे की प्लेट में जितने कण पोहे के होते हैं उतने ही गुना ज्यादा भावुक सोसाइटी में रहने वाले अपनी पार्किंग के प्रति होते हैं। उनका जीवन मरण इस बात पर निर्भर करता है कि उनको खटाक से एक बार में अपनी पार्किंग की जगह दिख जाए, उनकी पार्किंग में कोई और गाड़ी खड़ी ना कर जाए, एंड सो ऑन। माने ऐसा समझिए कि Twitter पर ब्लूटिक का जैसा लालच, उसके प्रति जैसी निष्ठा, जैसा उसके प्रति प्रेम लोगों का होता है, वैसा ही सोसाइटी में रहने वाले लोगों का अपनी पार्किंग के प्रति होता है। वो बाबा भारती वाली कहानी थी ना कि किसान जैसे अपने लहलहाता खेत देख के खुश होते थे, वैसे ही बाबा भारती अपना घोड़ा देख के, सुल्तान देख के खुश होते थे, वैसे ही सोसाइटी वाले अपनी पार्किंग की जगह देख के खुश होते हैं। ऐसी ही सोसाइटी के लोगों ने अपने अपने पार्किंग प्लेस को निशान देने के लिए गजब का तरीका अपनाया। एक लोगों ने अपनी गाड़ी की नंबर प्लेट पार्किंग प्लेस में लटका दी है, पुरानी वाली ऊपर नंबर प्लेट लटकी है और नीचे कार खड़ी है। इससे ये फायदा है कि लोग अपना पार्किंग स्पेस खोजने में परेशान नहीं होते और सबसे बड़ी बात, साथ में कोई भी उनकी जगह पे गाड़ी नहीं लगाता, क्योंकि ये कहने को हो जाएगा कि पहले से लगा था नंबर प्लेट, आपको नजर नहीं आया क्या। अमर नाम के यूजर ने, जो यूट्यूबर भी हैं और अच्छे खासे यूट्यूब पे वीडियोस डालते हैं, तो इन्होंने ये वीडियो दो हफ्ते पहले Instagram पर डाला और इसको तीन लाख से ज़्यादा लोग देख चुके हैं। बाकी आज के Social List में इतना ही, होगी कल फिर से मुलाकात, और जब तक कोई आपकी ना सुने गधों से काम निकलवाते रहिए। और क्या, टाटा।